नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल में। ठंडी का मौसम आते ही मेथी का जो साग होता है वो मार्केट में आ जाता है और इसके पराठे बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। आज मैं लेकर आई हूँ मेथी के पराठे की रेसिपी। सबसे पहले मेथी का जो साग होता है उसकी जड़ें निकाल दे और पत्ते को सिर्फ आपको लेना है और उसे दो से तीन पानी से बिल्कुल अच्छे से साफ़ कर लेना है। उसके बाद जितनी भी बारीकी से आप साग को काट सकें बिल्कुल उतनी बारीकी से काटें इसे। यहाँ पे आप थोड़ा सा मोटा या फिर पतला भी रख सकते हैं, उससे आपको कोई परेशानी नहीं होगी। और इसे आटे में डाल देना है और थोड़ा सा हमें जवाइन, मंगरैल और साथ ही में स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक डालें। थोड़ा सा आप चाहें तो रिफाइंड भी डाल सकते हैं। और जिस तरह से नॉर्मल आटा हम लगाते हैं बिल्कुल उसी तरह से पानी की मदद से बिल्कुल अच्छे से आपको आटा लगा लेना है। इसमें आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। अगर आप चाहें तो इसे मिक्सर में पीस कर भी आटे में सान सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आप काट कर डालेंगे तो जो इसके पत्ते होते हैं हरे से, वो देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। और आप पीस कर डालेंगे तो ये बिल्कुल आटा जो है बिल्कुल अच्छे से ग्रीन हो जाता है। तो जैसी भी आपकी मर्जी हो बिल्कुल इस हिसाब से आप अपना आटा लगाएं। ये देखिए मेरा आटा बिल्कुल लग चुका है और इसमें जो पत्ते नज़र आ रहे हैं कितना अच्छा लगता है वो देखने में। उसके बाद हमें लेनी है छोटी सी लोई, जैसा आप बनाना चाहें उस हिसाब से आटे की लोई बनाएं और उसे बिल्कुल अच्छे से बेलें। जिस तरह से रोटी बेलते हैं उसी तरह से आपको बेलनी है। तावे को बिल्कुल अच्छे से गर्म करें और उस पर ये रोटी डालकर इसे अच्छे से पकाएं। यहाँ पे मैंने एक रोटी को तावा पे डाल दिया है और दूसरा भी मैं तैयार कर रही हूँ और उसे हम दोनों तरफ से अच्छे से डॉट्स होने तक पकाएंगे, जिससे हमारा जो methi ka Paratha होता है बिल्कुल अच्छे से पक जाएगा। और आप चाहें तो इसे क्रिस्पी भी कर सकते हैं, क्योंकि क्रिस्पी जो रहता है काफ़ी अच्छा लगता है इसे खाने में। दोनों तरफ से पकाने के बाद हम रोटी में रिफाइन लगाएंगे और इस तरह से बनाएंगे। आप चाहें तो अपने मन चाहे शेप में भी बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने रोटी के शेप में बनाया है और एक मैं आपको पराठे के शेप में भी बनाकर दिखाती हूँ कि किस तरह से ये बनेगा। बहुत ही आसानी से इसे बेला जा सकता है और बहुत ही आसानी से ये बन जाता है। रोटी को बिल्कुल अच्छे से बेल ले और उसमें रिफाइन लगाएं और तीन कोने वाला जो पराठा होता है मैं ये बनाकर आपको दिखा रही हूँ और बिल्कुल उसी शेप में आपको देकर अच्छे से बेल लेना है। और इसे भी दोनों तरफ से सेकने के बाद थोड़ा सा रिफाइन लगाएं या फिर आप चाहें तो घी भी लगा सकते हैं, जैसा आपको स्वाद पसंद हो बिल्कुल उसी हिसाब से अपने पराठे को टेस्ट दे। और ये देखिए हमारा जो दोनों तरह का पराठा है मैंने बनाकर रेडी कर लिया है और यहाँ पे मेरी जो थाली है वो तैयार हो चुकी है। थोड़ा सा मैंने आलू बैंगन का चोखा लिया है, थोड़ी सी आलू की सब्जी और अचार लिया है। I hope आपको ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।